वाव, वाट अ ब्यूटी मेरी गाड़ी रेड लाइट पर भी नहीं रुखती पर तुझ जैसी लड़की को देखकर पता नहीं क्यों रुख जाती है यही इसकी वीक्नेस है मेरी भी एक वीक्नेस है तुम जैसी खुबसूरत लड़की को देखता हो तो इसे चुम लेने का मन करता है अगर मान गई तो एक नहीं तो दस लूँगा क्या बोलती है अच्छा जवाब था ये अब तो तेरे लिए दस किस भी कम पड़ेगी तूने तो मेरा दिल खुश कर दिया अब किस देने के लिए तयार हो जा अगर एक लड़की को उसकी मरजी के बेना चुएगा तो वो नाराज हो जाएगी लेकिन अगर उसके दिल को चुएगा तो तुझे कभी नहीं भूल पाई पीज देना बंद कर तू जानता नहीं मैं कौन हूँ तू भी नहीं जानता कि मैं कौन हूँ तूम लोग इस हीरो से निप्टो मैं इससे देखता हूँ जानता कि मैं कौन है ... ... ... ... ... ... ... ... प्रियों जाए प्रिया जाए अव्णि प्रियों जाए फडियों नाए मैं झाल रहे देने ना हो सकता है तुम्हारे साथ भी ऐसा हो सकता है जी एरो मारो इनने स्टृच्भ पेदर सेब्स구나 है प्सुम्हे थैं हुasion थैंक्स थेंक्स है इस तरह से मत देख नहीं तो तुझे प्यार हो जाएगा यह चेक मैं जीत गया मैं पॉलिटिक से नहीं बल्कि अपने टैलेंट से जीता हूं यह टैलेंट बेटे की शादी करवाने में यूज़ क्यों नहीं करता क्या कहा तुम्हें गवा की लड़ी ती नजर में चाहिए मैं शाधिया कराता हूं मुझे दलाल समझाया क्या फोन रख बे क्या हुआ समय ठीक नहीं चल रहा गया पर जल्ला बोल बोल के दिमाग खराब कर दिया लगता धंदा चीट करना पड़ेगा जल्साब आप यह फोट पराम है बस मतलब पूरा समय स्टेज़् पर ही बताती है शाधी के लिए समय तो बता रहा था वह अपने पती के साथ रहने के लिए समय निकालने की कोशिश करेगी कंडिसंस अपलाई हमें अच्छी सी बहु चाहिए कोई फरक नहीं पड़ता उसके पास कुछ हो या नहीं की है भाई आई एस आफिसर की बेहन है हां तीन कारे हैं बंजारा हिल्स में बहुत बड़ा बंगला शमशाद बाग में अंगुरों का बाग है और जुबली हिल्स में कब से कलेक्टर है रहें यह साल से सेलरी कितनी होगी काण से 25,000 और आख कि इनकम लाख दस साल में कितना इनकपे ऐस यह पद्पभूशन जैज ऐसी फैमली के साथ रिष्टा नहीं करेगा अरे सार उसके पास पैशे हो या नो उससे आपको क्या लेना देना यह क्या है कोरा कागज यह क्या है काला धब्बा एक सफेद कागस पर क्लियर दिखाई दे रहा है इसी तरह लोग उनसे रिष्टा जोड़ने के बाद हमें भी गलत समझेंगे मेरी बहु ऐसी होनी चाहिए जिस पर मुझे गर्व हो उसकी वज़े से हमारा नाम खराब नहीं हो समझ गया ना समझ गय होगा जिसमें कोई दाग ना हो चलता हूं कि दया सर लो तुम्हारा सर्विस चार्ज यह क्या चेक मैं अपना सारा ट्रांजेक्शन चेक से करता हूं थैंक्यू सर थैंक्यू स्टेट बैंक आफ इंडिया नाकवडा ब्रांच तेन सो रुपे का चेक दिया है और आटो रहा हूं यह ओंशी बुलाया किसने ग्रेट इसकेप क्यों बेटा जो बोला था ले आया ना लिल्ल सोप टूथ पेस्ट यह क्या है रे तुम्हें क्लोज अप कहा था कोल गिर्ट क्यों ले आया यह मांत कल तीवी नहीं देखती क्या आसिन ने कहा है इसको करने से आपके द मा पना हमाने को कहा था ना मा तो मैंतलो हस्की वर हुँ भाया ने कोई जोक मारा था हूं आपामना यह यह वैक से मैं क्या कर ओए शेखता हिना है किसका है यह आफ चनक में यह ओस लड़कीों अचा यह पना मूंढना रखेगी है एक लड़की को लड़के रस्ते में छेड रहे थे तो बस मैंने उसे बचाया मा इसे चुमके की तरह लटका लो तुछुप कर इसको तो पता निक कब अकल आएगी मैं सच कह रहा हूं मा यकीन करो मेरा अब बस भी कर तेरे डाड़ी को इसके बारे में पता चलेगा ना तो वो हम सब को पागल कर देंगे अगर वो लड़की दुबारा मिले तो उसे वापस कर देना कर देना क्या हुआ नंदनी को चोड़ो ना जान जान ए तभी मारी इतनी आगे बढ़ गई अभी अभी सॉंग खतम किया था और तुम लोग आगे डिस्टब करने अच्छा हेलमेट वाले ने जादू कर दिया तो हम लोग डिस्टब लगने लगे अच्छा ये बता वो है कॉर नहीं मालूम नहीं मालूम जब जानती नही तो उससे प्यार कैसे कर सकती हो जैसे उससे नहीं मालूम की मैं कौन हूँ पर फिर भी बचाया ना उसने मुझे अगर मैं उसका प्यार बनी तो मुझे कितना प्यार करेगा एना जरा सोचो तो अच्छ और एक यहरिंग के लिए इतना टिंशन क्यों ले रही है वो सिर्फ यहरिंग नहीं थी वो मेरी मां की निशानी थी अगर वो मुझे नहीं मिली तो मेरे सारे घरवाले परेशान हो जाएंगे तो तो बड़ी मौडर्न बनती है ना इतने सेंस्टिव है सेंस्टिव मत कहो सेंटिमेंट कहो जब लड़ाई हो रही थी शादू वहीं गिर गई हो मुझे लगता है यहां डूनने से कोई पायदा नहीं किसे लखी फेलों को मिल गई होगी चला तर्बुझ खाते हैं मुझे पता है तुम एरिंग धूंड रही हो न एकंत चिंटा-चिंटा यह चिंटा-चिंटा नहीं चिंटा-चिंटा affirmatoga क्या कहा तू अंदा था ना मुझे सो रुपए दो सब कुछ बताऊंगा बताओ मैं असल में अंदा नहीं हूँ इसके लिए सो रुपए लिए क्यों इससे ज़्यादा जानना है अज़ा ठीक है मौर्निंग 9-11 इमनिंग 4-6 चिलर वा लोग लिए अंदा हूँ इससे अच्छा बिजनेस इंडिया में दूसरा नहीं है और खाली समय में रियल स्टेट का भी काम कर लेता हूँ दुनिया में रियल स्टेट से अच्छा कोई बिजनेस है ही नहीं मेरे पास 25 एकर जमीन है तुम्हें चाहिए क्या है अरे मेरे ये रिंग के बारे में बताओ मैं बता सकता हूँ चुराई है क्या सो रुपया और दोगी तो बताओंगा ये बगड़ों अब दे मेरे पास होती तो मैं कब का दे दिया होता कल जब तुम्हें इदर उठा रहा था इदर जुला रहा था उसी वक्त तुम्हारी एन इंग हीरो के शर्ट के पीछे फस गई मैंने देखा ये बात तो तुम वहां भी बता सकता था वहां बहुत सारे लोग थे कैसे बता देता मैं अंधा नहीं यह पता चल जाता तो मार मार के मेरे को लंगरा बना देते और तब असलियत में मेरे को भीग मांगनी पड़ती रियल स्टेट भी बंद करना पड़ता हम कंपनी में काम करती हो ना हाँ करती हूं अगर यह तुम्हें नजर आया ना तो मुझे फोन कर देना ठीक है इससे हमारा क्या फायदा जो भी उसे ढूंड़ेगा मैं उसे एक सप्राइस गिफ्ट दूंगी इस लड़के को कही देखा है आपने इसने अपका पर्स चुराया मैं तेरा बोज नहीं उठा सकता मोटी मेरे अपर उतर जा अरे जो दर क्या देख रही है उतर जा इतना खाएगी तो तुभी फट जाएगी हां यह यह वो देख हालो तेरा हेलमेट वाले हो मिल गया कहां बैगम पेट में कॉपी डेके पास उस पे नज़र रखे रहना मैं आभी आती हूं लेट्स को चल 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 कहां गया वो कहां है वो पता नहीं कहां चला गया तुमने मुझसे जूट बोला और इतनी दूर से मुझे बुला लिए पूरा मूट खराब कर दी यह जब जी तक में रम्या के पार्टी में पॉछना था और इटी पांच बच गे अरे रे रे हम घर कब जाएंगे कब प्रेश होंगे और कब पार्टी में जाएंगे और एस्क्रिम तुम भूली गई कर्रेक्ट अरे वहां वहां ब्यूटी पालर है हम वहां तयार हो सकते हैं और मेरा हीरो अधे हीरो कुमार दोली बाद में डूंड लेंगे तु चल अभी विल्कम माडम पेशियन अपको अपॉट्मेंट लेना है माडम नहीं अभी करवाना है प्लीज वेट एक डूंड मूव डिजाइन खराब हो जाएगा तुम बहुत यह स्मूध ली टाइट्यो बनाते हो अगे इस डण यह क्या इतनी जल्दी हो गया ओके बाई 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 एई चलना उस डिजाइनर के बहुत डिमांड है तुम लोग जाओ वर्णाप प्लेजेश के राच आप अइच्छ में राच नर्मचे लेंग तो जो जो है इतवा जोटना है यह तन पर जोटना है यह तन तन पर कर दंड देरा ही तंड़ी जोची चाहे अलो, excuse me, stop the chemistry लगता हो लड़की पढ़ के लाग तुसके लग निये, चल, कलर मिसका है ओ, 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 गाड़ मेडम, आप चा पसंद करेंगी बिरिया नहीं मिलेगी क्या, फेशियल कर बे मेडम, स्पेशिल फेशिल के साथ सिविंग क्रीम फ्री है मेडम स्दा स्मार्ट मत बन, कच्चचब आजाऊंगी, समझ गया? चल, जल, दिकर मोटा कल, येस मेडम हैस्टाइल, हैरिस्टाइल मेरे बॉस करते है मेडम वो क्यो? इस चेरे पर कौन से इस्टाइल जैसे की ये मेरे बॉस प्या करते है वो लंदा से ट्रेंड है, मैं उनको बेशता हूँ या, कहिए हलो मैं सुबह से तुम्हें और सिर्फ तुम्हें दिवानों की तरह ढूण रही हूँ तुम्हें पता है? पर किसलिए है? मेरी एरिंग के लिए तुम्हारी एरिंग मेरे पास ही है इन फैक्ट, इसे लोटाने के लिए मैं तुम्हें ही ढूण रहा था नो, अब बिल्कुल सही जगा पर है मुझे बहुत दुख हो रहा था कि मैंने मा के निशानी खो दी लेकिन मा भी यही चाहती है अरे, कोई इसे समझाओ शी लावस यू बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब इसको भी यही फटना था क्या? यह टायर भी तेरे बाप की उमर का है इससे भी पुराने मेरे अंकल है मेरे उपर कभी भी फट सकते हैं इज़त से मुझे वापस चले जाना चाहिए इस टायर के साथ अगर यह जीब भी फट जाती ना तो भी हम वहाँ जाते सिर्फ एक इरिंग के लिए तू इतने दूर आया है नहीं यार, लव स्टोरी तो आगे है वो क्या है? ए उदर देख क्या भाईया, फिर से रेट सिगनल तुम्हारी इतनी हिम्मत? मैंने कहा ना मैं तुमसे प्यार करती हूँ? यह स्टेपनी कौन है? मैं स्टेपनी नहीं हूँ मैं इनकी बेहन हूँ भाबी भाबी? तो तुम इसके साथ हो क्या? आपको कहा था, फिर भी आपने मुझे इनसे नहीं मिलवाया आखिर आज मैंने इने तेखी लिया आप कितने बुद्धु हैं भाईया इतनी खुबसूत लड़की आपसे प्यार करती है और आप इसे ना बोल रहे हैं? कैसा है आप? भाबी, आप इनने बिल्कुल मत छोड़ना इनकी प्लस माइनस क्या है? मैं सब आपको बताऊंगी अपना इमेल आइडी दे दो ओकी आपने अपना इमेल आइडी पे भाईया के नम पे रख लिया ना? मैंने हर चीज में वमसी जोड़ दिया है चनना भाबी, बैठ के बाद करते हैं फिर कभी चलूँगी अज मेरा लास्ट एग्जाम है, बहुत लेट हो गया कल मिल सकते हैं? ओकी, all the best, भाबी थैंक यू बाई वमसी बाई भाबी, बाई बाई अब बैठेगी हमारे एक्जाम्स कदम हो गए, अब हम अजाद है लगता है भाईया आए है भाईया? भाईया भाईया नहीं आए बेटा, ये उनका दास भद्रा आया है अच्छा भाईया क्यों नहीं आए? ये फसल कटने का समय है, तो भाई का वहाँ रहना बहुत ज़रूरी है और कुछ समय बाद चुनाव होने वाले है ना, उस पर भी ध्यान देना ज़रूरी है इसलिए मुझे बेज दिया ये वोटो किसका है? जौन अबराहम, बॉलीवुर्ट को बहुत बढ़न गोर जौन अबराहम हीरो होगा, तो सर्फ अपने घर का हमारे लिए सिर्फ एक हीरो है, और वो है भाई तुमें ऐसे पोस्ट कमरे में नहीं लगाने चाहिए भाई को ये सब पसंद नहीं और भाई को जो पसंद है ना, वही करो तो ये फ़ल अपने दोस्तों में बाट दो और चलो मेरे साथ चाचा जी, अभी एक अगनी परिक्षा बाकी है, उसकी बात ही चलेंगे हम लोग अगनी परिक्षा, ये क्या होता बेटा? जैसे आपका इलेक्षन होता है, वैसे यहाँ सिलेक्षन पेपर होता है, यहाँ का महौल अभी बहुत गरम है तो ठीक है, बली को बुला लेते हैं बली को? क्यों? जो तुमारे खिलाफ होगा, वो गया चाचा जी, हम अपनी प्राब्लम सॉल्व कर लेंगे, आप जाईए, मैं भाईया से फोन पे बात कर लूँगी ठीक है अबे, जिन्दगी में तो कुछ करने पाया, इस सीडी के सारे टॉप पे तो पहुँचिया, इंजॉय कर मोटे जान बची, यह लो तुम जाओ अब देख, कैसे टॉप में पहुच्छते है, आद रग रहा हूँ ए, कौन कर रहा है? हाई ओमाइगाड, तु यहाँ? मैं गॉट नहीं हूँ, मैं नंदिनी हूँ तु यहाँ क्यों आई? एक टूब लाइट, दूसरे टूब लाइट को कैसे फिक्स कर रही है? यह देख रही हूँ ए, तू नप मुझसे प्यार करते हूँ ना? तुझे यहाँ सबके सामने शर्म नहीं आ रही है प्यार की आया है तो सबके सामने क्या शर्माना? हमारी शादी परंपरा के हिसाब से होगी पर सुहाग राथ तो पासनली होगी एक पागल, सब लोग हमें ही देख रहे है चल, नीचे उता देख तू सकते है, लेकिन सुन नहीं सकते ना? हलो, हो क्या रहा है यहाँ पर? तुझे दिखाई नहीं देता, सुसाइड सुसाइड? मुझे इस अफते की ब्रेकिन न्यूस मिल गई, मसा आ गया हलो, टीवी नाइंटीन हाँ ध्यान से सुनिये, मैं रिपोर्टर बंदरी बात कर रहा हूँ यहाँ बेगमपुरा में एक कपल सुसाइड करने की कोशिश कर रहा है, बहुत बड़ी ब्रेकिन न्यूस है अभी की ब्रेकिन न्यूस, बेगमपुरा में एक यंग कपल सुसाइड करने की कोशिश कर रहा है इसके बारे में हम और जानकारी प्राप्त करते हैं अपने संभाताता से बाप जी वहां की सिचुएशन क्या है? यहां की सिचुएशन को समझ में नहीं आ रही है संध्या तुम्हें नहीं पता तो तुम भी वहां से उसाइट कर लो यह तुम कैसी बात कर रही हो संधिया अगर तुम्हारे समझ में नहीं आ रहा है तो हम दर्शकों को क्या दिखाएंगे जल्दे जनकारी भीज़ें ठैंक्यू संधिया प्यार किसी को किड्नाप करके या धमकी देके नहीं होता है स्टेप बाइ स्टेप होता है यार एह स्टेप बाइ स्टेप ही तो यहां तक पहुंची हूँ बताओ तुम असे प्यार करते हो कि नहीं मेरे फादर एक टिपिकल कारक्टर है क्या मतलब वो ये रिष्टा कभी मंजूर नहीं करेंगे चुप-चुप साइड हो जाओ अगर मेरी बात नहीं मानी तो चुप-चुप साइड हो जाओंगी और सुशाइड करो एह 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 इसा मत करो ओके तुम अपने घर का आड्रिस दो फिर मैं तुम्हारे डाडी को मैनेज कर लूँगी तुम मैनेज करोंगी मैं कुछ नहीं चाहिए मैं उस टाइब की लड़की नहीं हूँ तो किस टाइब क्यों यह वंसी का घर है ना हाँ और मैं वंसी की ममी हूँ वंसी की मा इतनी यंग कैसे हो सकती है मुझे आपका आशरवाद चाहिए सासुमा अरे बताओ तो तुम हो कॉन आशरवाद दे दीजे ना सासुमा अहाँ दिया दिया यह मिठाई भी खा लीजी मिठाई नहीं खा सकती मुझे शुगर है मैं जो बताने वाली हूँ वो सुनकर आपसा शुगर लवर डाउन हो जाएगा अच्छो बताओ क्या बोलना चाहती हूँ मैं मैं आपके बेटे वंशी से प्यार करती हूँ वंशी से प्यार करती हो सुनिय जी क्या हुआ मुझे आशरवाद दीजे ससुर जी देखो मेडम मेरे पैर पटने से कोई फायदा नहीं है मैं एरपोर्ट के पास वाली जगह नहीं खरीदूँगा इसे प्लेइन की आवाज सेन नहीं होती सौरी अंकल मैं रियल एस्टेट की मार्केटिंग की लड़की नहीं हूँ तुम रियल एस्टेट वाली नहीं हो कौन है यह उसके बाद भी परेशान किया तो अरे तुम बोल रही तो दे देता हूँ यह किसलिए यह कहती है कि वंशी से प्यार करती है वंशी से हलो मैं मजब नहीं कर रही हूँ आप अपने बेटे से पूछ लीजे हाँ है वंशी यह मेरा बेटा मैं सलमान खान नहीं रितिक रोशन हूँ वाई आरी कॉलिंग मी तुम इन मेडम को जानते हो प्लीज टर्न लेफ्ट अन अगें राइट यह तुम्हारी गर्ल्फ्रेंट है यू मेन वेश्राली तुम वेश्राली हो अगर समर हॉलिडीज में आती है तो मिलके आइस्क्रीम खाते है बहुत मज़ा आता अभी इसको अगरोटीशन से टाइम ही नहीं मिलता सॉरी तुम कितने क्यूट हो और तुम भी उस वमसी से तो तुम बेटर हो लव सेंस भी है और क्यूट स्माइल भी है मेरा इमेल आइडी भी है क्रिश at the red yahoo.com भाई मेरे टच में रहना अच्छा तो उसे गलत पते भी बिज़िया अब लगता है उस पागल से फीशा छूट जाएगा चाहल सी नहीं है क्या हुआ तेरी हवा क्यों निकल गई यह वैल्यू है मेरे प्यार की वंशी सी बात यह है कि हाँ बताओना क्या बात है बहुली बहुस आपको बहुल रही है यह मुझे प्यार करता है और आप यह मुझे धोका दे रहा है यह देखिए उसका सबूत इसके डाड़ी बहुत स्ट्रिक्ट है वो जहां कहेंगे यह वही पे शादी करेगा वन्ना शादी बिल्कुल नहीं करेगा प्लीज जरा मेरी बात सुनो क्यों रहे क्या कमी मेरे में क्या मेरा फिगर खराब है मेरी एजुकेशन भी अच्छी है बताओ अभी के अभी डिसाइड करो नहीं तो इस लाइफ का चैप्टर क्लोज इससे तुम्हें नहीं मारूंगी अपने आपको मार दूंगी यह सब क्या है देखो या तो तुम प्यार का सब के सामने इजहार करो वरना मैं सुसाइड कर लूंगी और मुझे इसका एक्स्प्रेनेशन भी देना नहीं पड़ेगा इससे या तो मैं कटूंगी या फिर वो केक यह क्या मजाक है यह मजाक नहीं है मैं सच में अपनी जान ले लूंगी बोलो बोलो चाकू या प्यार ओके कल मंदिर आ जाना मैं अपना डिसिजन वहीं बताऊंगा अबे लगता है यह बहुत सच्चा प्यार करती है हाँ यह क्या कर रहे हो फोटो ले रहा हूँ फोटो लेने से पहले क्याप निकालो तुम्हारे सर का क्याप नहीं क्यामरा का क्याप अच्छा हूं बता दी और अगर हो सके तो जिब भी बन कर लो वंसी मैं बहुत लखी हूं भगवान मेरी हमेशा सुनते हैं मैं जो भी चाहती हूं मुझे मिल जाते हैं चलो अब तुम्हें सर्प्राइस देता हूं यह क्या है तुम्हें नहीं पता मेरी ख्याल से इसे मंगल सुत्र कहते हैं आज हम दोनों शादी कर रहे हैं इतना शौक क्यों हो रही हूं इतनी सिंपल शादी हो रही है इसलिए डोंट वरी मैंने सारा इंतिजाम किया है जय माला तो रेडी है ताज में पार्टी है ताज में फरस्ट नैट के लिए रूम भी बुक है रेडी में मंत्र भी तेया है शादी अभी? येस 100% यूथ सिर्फ प्यार करते है पर सिर्फ 10% ही प्यार में पढ़कर शादी करते है हम उनी 10% में से हैं मुझे पता था तुम मना करोगी तुम जैसी लड़कियों के लिए प्यार टाइम पास है डेली का एंटर्टेन्मेंट है दोस्तों के बीच अपने बॉइफ्रेंड को ले जाना टेटिस सिंबल है वो एक ड्राइवर की तरह तुम्हें मूवीज लेके जाएगा और पब्स लेके जाएगा सिम काट के लिए रिचार्ज करने वाला तुम्हारा ATM है वो एक जोकर की तरह तुम्हारी हर बात पे हंसे और हर जगा तुम्हारा पीछा करे इसे प्यार नहीं कहते नंदनी यूत में ये फैशन है इसे प्यार समझना पांगल पन है बहुत हो गया तुम जैसा सोचते हो प्यार मेरे लिए फैशन नहीं है और ना ही टाइम-पास है जो प्यार शुरू हो और जाके शादी पे खतम हो वो प्यार नहीं है सच्चा प्यार वो है जिसमें बड़ों का आशिरवार शामिल हो मेरे लिए साथ जन्मों के साथ को प्यार कहते हैं सच्चा प्यार क्या है यह हमें पता भी नहीं होता तब भी हमसे अनकंडिशनल प्यार करते हैं, हमारे पैरंस अपने प्यार की जीत हासिल करने के लिए हमें अपनों से बड़ों का अपमान नहीं करना चाहिए बिल्कुल नहीं अगर मैंने अभी तुम्हारा दिया हुआ ये मंगल सुतर पहन लिया तो मेरे परिवार के लोग सर उठाकर जी नहीं पाएंगे मेरे माबाप नहीं है इसलिए मेरे भाई ने मुझे राज कुमारी की तरह बड़ा किया तुम मेरे दिल में हो वमशी लेकिन मेरे भाईया ही मेरे लिए सब कुछ है मुझे बच्पन में जो कुछ भी चाहिए होता था भाईया लाके देते थे मुझे उन्होंने वो भी दिया जो मुझे नहीं चाहिए था बदले में मैंने आज तक उन्हें कुछ भी नहीं दिया दादी मा मुझे से हमेशा कहती है कि वो मरने से पहले मेरी शादी देखना चाती है और यही उनकी आखरे इच्छा भी है जैसे सब की होती है ऐसा क्यों कहते है तुम्हें पता है वमशी शादी सिर्फ मंगल सूत पहनाना नहीं है बलकि जिन्देगी का महत्वपूर्ण आउसर है हमारे सर पर शादी का मंडप हो या ना हो लेकिन परिवार वालों का आशिरवात होना बहुत जरूरी है अगर हम अकेले भाग गये तो कोई कॉम्पेटिशन नहीं जीत लेंगे पबलिक के सामने स्टेडियम में भागेंगे वही होगा असली कॉम्पेटिशन अगर हम बड़ों के आशिरवात के साथ शादी करें तो तब ही प्यार की जीत होगी अगर अब भी तुम मुझ पर भरोसा नहीं करते तो मैं सब तुम पे छोड़ती हूँ ये लो अगर दुनिया की सभी लड़किया तुम्हारे जैसे सोचने लगी तो उनके माबाप हमेशा खुश रहेंगे और मेरी ये ही मनो कामना है कि हर लड़की तुम्हारे जैसे ही सोचे भगवान तुम्हें हमेशा खुश रखे आरती लेलो बेटा कल्यान हो I'm sorry नंदरी मैंने तुम्हें यहां इसलिए बुलाया क्योंकि मैं तुमसे पीछा छुडाना चाहता था तुमने मुझे समझाया कि प्यार कोई खेल नहीं वो तो हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है मुझे तुम्हारी बाते और तुम्हारा मन इसका मतलब तुम्हारा प्यार सेंटिमेंट के चकर में फसकर रहे गया दोनों परिवार नहीं मान रहे होंगे सही बोल रहा है यार इसलिए तो सपोर्ट के लिए तुझे साथ लाया हूँ तु चिंता मत कर यार मैं उसके भाई को मना लूँगा यह देख मैं लास एंजल्स का रेटा नाजमी हूँ यह तो सिर्फ एक छोटा सा गाउं है तेरे प्यार को जरूर सफल बनाऊंगा ज़रा गाड़ी रूख हलो एक्स्क्यूज मी तुझे इंग्लीश नहीं आती होगी इधर रूख भूपती का घर किदर है क्यों बै ऐसे गूर रहा है भूपति का घर का है बता चाकू नहीं है ए बदी तु बच गया अगर दोबारा भूपती के साथ भाईया नहीं लगािना तो तेर सको दिमाग घुमक्या ना मेरा दिमाग कभी घुम नहीं सकता terror तु मेरी चिंता जरा ममिमत कर लास अंजलेस में मेरी इतनी इज़त थे यह गाउं वालों की क्या होका थे यार हलो ए भाई भूपती वहिया का घर कहा है बताएंगे लगता है और प्यार से बोलना पड़ेगा भूपती वहिया का घर कहा है बताएंगे वहिया क्या बोल थे क्या हो बे अब तो घूंग गया अब मेरी समझ में आ गया भूपती का सिर्फ दबदबा ही नहीं है दूश्मन भी बहुत है उसके भूपती का नाम लेते हैं मुझे लेफ्ट राइट दोनों तरफ पड़ गए यार ये भूपती क्या बला है मुझे कोई बताएगा देवी मा मेरी बहन के मित्र आ रहें बस इतना करना कि उनके जाने तक यहां कोई लड़ाई नहीं बद्रा भाई छोटी के दोस्त अभी तक नहीं आए बाली स्टेशन लेने गया भाई दो घंटे हो गए कुछ भी गलत हुआ ना तो कोई नहीं बचेगा रिलेक्स गुस्ता मत किजिए गुस्ता से टेंशन बढ़ती है टेंशन से सुगर बढ़ता है अगर ऐसा हुआ तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं किड़नी स्पेशलिस्ट हूँ यह बात सच है तो तुझे भरोसा नहीं ऐसी बात नहीं है डॉक्टर डॉक्टर वैदिनात रेडडी वैदि सिर्फ नाम का आता जाता कुछ नहीं हमारे भाई को आज तक चाकूपम नहीं डरा सके और तू इन्हें बिमारियों से डरा रहा है है देखो हम सभी लोगों की जिम्यदारी बनती है कि हम इनकी भलाई के लिए हरदम सोचें नहीं तो सोले गाउं के गाउं वाले जो इनकी भगवान की तरह पूजा करते हैं वो हमें मार डालेंगे अगर उन्होंने माफ कर दिया तो जान से ज्यादा प्यार करने वाली इनकी छोटी बहन वो हमें नहीं छोड़ेगे पाई लगता है वो लोग आ गई सुनो बहना तुमारी दोस्त आगए देखो तुम लोग मेरी नंदिनी के दोस्त कितने सब अाखेर वो मेरी बहन है आव अंदर आऊ ये लोग को न नलो है शकल से ड्राइव लग रहे हैं ज्राइवर सामान अंदर लियाओ मैं सामान लेकर आंँ हम लोग नंदनी के फ्रेंड्स हैं तो तुम लोग को हम इने आपका घर दिखारें लेके आये थे मालिक हम इसे काऊगे हैं हम रामशी की बेटिया हैं चलते हैं मालिक संभाल के जाना धन्यवाद जी ये लोग ड्रैवर है ना मुझे लगा ये लड़की अनन्नी की दोस्त होंगी सिटी में दोस्तों लड़के भी हो सकते हैं और लड़किया भी हो सकते हैं हाँ भाईया शहर में लड़की भी दोस्त होते हैं आओ ना वमशी वमशी ये भाईया हेलो भाई साथ भूपती राए आइम पांडु दिखने में तो तु पूरा मामू लगता है और अपने आपको पांडु बुलाता है तुम्हें पता नहीं मैं कितना त्यड़ा आदमी हूँ मुझे पता है वंशी मेरी भावी मेरी दादी मा मेरे फैमली डॉक्टर बद्रा अंकल भाया की राइट हैंड नंदिनी तुम सब के लिए कॉफी बनाओ अंदर आईए आप दोनों क्या क्लासमेट हैं हाँ नो आप सेवें यर्स सीनियर हाँ दिख रहा है या तेरे चेहरे की जूरियां अच्छा तुम और नंदिनी क्लासमेट सा हो नहीं ऐसा नहीं है एक्चली हम फ्रेंड्स हैं शेयर में क्या करते हो मेरा फ्रेंड बहुत ही फेमस हैर स्टाइलिस्ट है सिटी में इसका बड़ा सब जीटी पार्लर है मतलब मतलब ये ना बाल काड़ता है इससे क्या हो गया ये सब भुखे रहे हैं तो तुम लाई हो, ऐसा मत बोलिये जी, he is a hair stylist, एक ही बात है, ये भी तो बाली काटता है न, मैंने भी वही का, ये बाल काटना भी एक इस्जत का काम है, ए समन्ना, तुम कौन हो, और किसके लिए काम करते हो, तुमारे पिता जी किसके लिए काम करते थे, आपके पिता जी के पिता जी, आपके दादा जी के लिए, देखा न, इसका परिवार साथ पीडियों से हमारे परिवार पे निरभर है, हमें नई हजामत की कोई जरूरत नहीं, मुझे घुमाफिरा के बात करने के आदत नहीं है, सीधे मुद्धे पे आता हूँ, यही, यही मुझे भी पसंद मैं आपकी वहन से बहुत प्यार करता हूँ कौन प्यार नहीं करता, मैं प्यार करता हूँ, मेरी बीवी प्यार करती है, मेरी दादी, डॉक्टर, भद्रा, हवा, पानी, धर्ती, सारे गांवाले प्यार करते हैं, लेकिन तुम्हारे मुझे यही बात सुनके, मुझे अच्छा नहीं लगा, वो जो भी हमारा दामाद ब ले सके, ये भी जरूरी है कि वो मेरे लोगों को अपना ही समझे, मुझे ऐसा दामाद चाहिए, तुम्हारे जैसा नहीं समझ गए ना, गाओं में घुछते ही समझ गया था, क्या समझ गए थे, अब हमें जॉगिंग के लिए जाना चाहिए, मतलब, जॉगिंग, जॉगिंग मतलब, शेर में लोगों के पास काम काम है, तो वो सब लोग बहुत दूर तक दोड़ते हैं, कोई उनका पीछा नहीं क तुम जाकर खाना लगाओ बहन, ठीक है भाईया, खाना खाके रात की ट्रेन से निकल जाना, फद्रा इनके टिकेट का इंतजाम करो, इन्हें रास्ते के लिए कुछ पैसे भी दे देना, चोटी ने कहा था तुम एक हफते के लिए यहां रुकने वाले हो, जी हाँ, उसकी जबान का मतलब समझ लो कि मेरी ही जबान है, फद्रा यह हमारे महमान है, आउट हाउस में ठहरा दो इन्हें, इन्हें गाव में रहने की बहुत खुजली है, तु जी गरवाला है, तुने भाई के सामने दिलेरी से कह दिया कि तुनकी बहन से प्यार करता है, अच्छा लग बारे में जानता हूँ ब्रा, पहुत सस्पेंस है, यह मत पूछना ब्रा, ब्रा का मतलब क्या होता है, ब्रदर, आपने अभी मुझे क्या बुलाया, ब्रदर, हाँ, अमेरिका में इसे ब्रा कहते है, ओहो, बहुत ठक गए होगे न ब्रा, यह, क्या हो आबे, मैं नंदिनी बहन के दोस्तों के लिए रेलवे स्टेशन गया था, तभी मैंने देखा कि वहाँ वेंकट रेड़ी के आदमी आ गया है, मैंने उन्हें मार मार के भगा दिया, कुत्ते की तरह हाँ प्राया, तुने मारा कि उन्होंने मारा है, लड़किया नहीं आई भाई, वो लड़किय की जगा लड़किया है बली, बली, अब ये कैसा नाम है, जैसे गाओं में बकरियों की बली दी जाती है, वैसे ही हमारा बली है, ये भाई के लिए जान दे सकता है, और जान ले भी सकता है, अगर भाई ने कहा तो मैं मार सकता हूं, और इसे कहा तो इसे भी मार सकता हूं, तू एक काम करवे, तू अपने आपको मार ले, सब सही हो जाएगा. बली. मली का शरावत और माधूरी दिख्षित जैसे होगी सोचा था. लेकिन ये तो बली निकली. पूरे इंडिया में तुझे प्यार करने के लिए यही लड़की मिली थी, क्या? इसमें ऐसी क्या कास बात है? अबे सुन, अपनी सलामत ही चाता है तो उसके खिलाफ बोलना बंद कर. फिर अपने भाई से ऐसा क्यों नहीं कहा? भाईया, भाईया, मैं इनसे प्यार करती हूँ. ऐसा कह सकती थी ना? अरे कोई लड़की अपने घरवालों को कहेगी कि वो किसी से प्यार करती है? मैंने इसे घर पर बिलाया, मैं इसे शादी करना चाती है. क्यों ने बोल सकती? नहीं कह सकती. यही कहने तो हम यहाँ आए हैं. तुमने उसे कहा तो रिएक्शन देखा ना? उनलोगों का कल्चर कैसा है देखा? भाई लोग है, भाई लोग. और एक अदमी शाकु दिखा कर उसे अपना रिष्टा बता रहा था. अर दूसरा हमें मारनी की धमकी दे रहा था. अगर मैंने अपना ट्रिगर दबाया तो एक ही बूलेट में तीनों का सफाया हो जाएगा. हमें इन से उलजनाने चाहिए, चल भाग चलते हैं. बक्वास बंद करना, और ये बैग अंदर रख. मतलब? अलमारी के अंदर रखना? क्या रे? क्या मैं तुछ चेहरे से बेवकूफ लगती हूँ? हाँ, हम लोगों में कल्चर में ही हैं. अगर ये बात मेरे भाई ने सुन लीना, तो तुम्हारा सर तुम्हारे हाथ में होगा. ये सब तो ठीक है, पर तुम इस गेट अप में कैसे? यहां ऐसे ही रहना पड़ता है. अच्छा ये बताओ, मेरे भाईया कैसे लगे तुम्हें? ओ नौ, मैंने तो सोचा ही नहीं था. सोचा था कोई किसार मिसान होंगी. आराम से सब को समभाल लूगा. पर तुमने बताया हैं कि इतने स्ट्रिक्ट होंगे. बताती तो मज़ा नहीं आता. तुम्हारी हिम्मत देखना चाहती थी. अच्छा, अब देखना. फिर उन्होंने बताया कि वो नंदिनी के दोस्त हैं. वरना मेरे आदमी उनसे गाड़ी धुलवाते, पानी भरवाते, फर्श साफ करवाते, पता नहीं क्या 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 चाहिए? अगर हम लोग उधर मुग करके इतना भाग रहे होते ना, तो अपताक अपने गाउं पहुच गया होते. तेरे प्यार में हमें मुसीबत में डाल दिया. इस गाउं में नो डायलोग, नो सेंटिमेंट. सिर्फ लोगों को कैसे मारा जाता है, यही सब जानते हैं यार. ए लगता है गाउं में नए हो, अपनी चेन ब्रेसलेट जो कुछ भी है निकालो, निकाल बे, ए क्या कर रहे है, क्यों रहे, अमेरिका के Mike Tyson को जानता है क्या, वो बॉक्सिंग चैंपियन नहीं हो रहे, तुम लोग कितने लोगों रहे, कितने लोगों, तु इन लोगों को दे मझे निकाल का arguments, के अमें, करों हैं, मैं मनाा रहा बंदरो, शोड़ो जंदब का रहे, कि और यह क्यों, अलुद काल कि ऊज़्ता इन जल्दी दे हात मे, वो भीदे यह मैं नहीं दोंगा, तु म में पर्स में घुझом कुछ没有 उस रिंग की किमत एक करोर रुपए है अरे मुझे मिल गया एए एए कला ले रोक रोक अरे मैं इस गदे को समालता हूँ तू जाओं लोग को थो जा अरे तूड क्यों गया अरे तूड क्यों गया अरे तूड क्यों गया रुप है तुछे चुचा परोग डे ना साना अरे अरे या खाल गया बाओ भाग आरे प्लिया रूक तो यह लोग कहां से आगे इस वेंक का ड्रेदी को कोई जंडू बयोखूब नहीं बना सकता सब्सक्राइब कर दोनों भूपती के घर में आया थे मुझे ऐसा लगा भूपती ने तुम दोनों को मुझे मारने के लिए यहाँ पर बुलाया है और इसलिए मैंने अपने आद्मियों को तुम दोनों को मारने के लिए बेज दिया जीजा, ये लोग माना बम से भी खतरनाक हैं, यहीं काट देते हैं अबे चुपकर, अगर तुसे ज्यादा ही गर में चड़ी है, अपने फीचे भकरिया बंदिये, उन्हें जा के मार अब इन्हें देख, कितने प्यारे बच्चे वेरेन को लेकर के फिल्म क्यों नहीं बना लेते मैंने कुछ ज्यादा बोला क्या अच्छा, भूपती के आद्मियों को तुम दोनों ने इतने बेरे में से क्यों मारा? तुम लोग इतना चौक क्यों रहे हैं, वो उसी के आद्मी थे तुम्हें पता नहीं थे क्या? ठीक है, बताओ तुम लोग कौन हो, और यहां क्यों आए यूनो संथिंग रेड़ी? वेंकट रेड़ी, वेंकट रेड़ी या, या, माई वंसी लॉव विद भूपती सिस्टर ये क्या बकरा है बे? मुझे क्या पता? यू डॉन्ट नो इंगलिशना, ओके मेरा वंसी भूपती की सिस्टर से लॉव करता है ये भूपती की बेहन को प्यार करता है बात यहीं खत्म नहीं होती है उसकी बेहन का हाथ मांगने भूपती के घर गया था तो बताओ, भूपती की लोगों ने तुम दोनों पगलों पर हमला क्यों किया? उन्हें हमारा रिष्टा मन्जूर नहीं है ठीक है ठीक है अब ये तुक काम क्या करता है मैं हेर स्टाइलिस्ट अच्छा ये कम्पूटर पर काम करता होगा हेर स्टाइल मतलब नहुआ जिज़ा जिए तो तु मेरी ब्रादरी का है बार बार ये तो नाहीं निकला हाई भाम तुम chỉुड कुछ काम कर लेते हो औरे वह वह शादी व्या में बजाते ला दिंग कि टिंग के टिंग डिंग कि टिंग मैं वो सब नहीं करता दum संगीत के बाइब कुछ भी नहीं जानते अब इतु चुपकर बें मुझे लगता था सारे नाई तेरे जैसे गदे दिखते होंगे जिन्दगी में पहली बार मैंने हिरो जैसा नाई देखा है जैसा ही तुने कहा तू भूपती के बेहन से प्यार करता है ऐसा लगा किसी ने मेरे काल में अमरिक डाल दिया भले आने वाले एलेक्षन में मैं हार जाओ को को खाना वाना किलाओ आपको बतानी की जरूरत नहीं इनको देख लिया तभी मैंने सब तयार कर लिया कोई बात नहीं और तो को इतना तेज नहीं होना चाहिए जा लेकर जाओ इनको अंदर बीबी है तुमें के लागा इनकी बेटी है अचा ठीक है हम चलते है इतनी शर्म करेंगे मैं सब समझ गया अगर हमारी पार्टी के किसी आदमी ने भूपती की बेहन से शादी कर ली तो भूपती डूप मरेगा है तुम लोगों ने उससे मार खाई और फिर उन लोगों को वेंकटरणी के वाले कर दिया चल बाली बद्रा ये बताओ कहा जा रहे हो तुम भाई हमने इनसे कहा था कि वंशी और पांडू को मार कर गाउं के बार फैक दो लेकिन ये खोदी पिटकर आ गए बाहर निकालने को किसने कहा था मैंने भाई तुमने मैंने सोचा चोटी सी बात के लिए आपको क्यों परशाद कर आओ वो हमारे महमान है मेरी बेहन ने उन् कट रेडी के हवाले कैसे कर सकते हैं अगर उसे पता चल गया वो हमारे लोग है वो उन्हें छोड़े का नहीं जाओ उने लेकर आओ अगर उन दोनों को कुछ भी हुआ तो क्या हुआ सब लोग इतने शौक क्यों है हम घर भी गये थे हम गेस्टाउस भी गये थे हमने तुम्हारे आदमियों को बहुत दोया क्योंकि हम किसी से डरते नहीं है न जबान संभाल के वरना यहीं सब कि समाधी बन जाएगी और हाँ हमने सुनाया कि रेडी की आदमी तु क्या बताया उन्होंने आप अपनी बेहन की शादी कराने की स्थिति में नहीं है आपकी माली हालत बहुत ही खराब है मो बंकर शादी का खर्च उठाएंगे तो आप दिर भाईंगे रिलेक्स यह दोनों रसी बम के लाइग नहीं एटम हम क्यों फोड़ना हर्यों हर्यों हर यारी आओ एकदम साही समय पर आयो हम सब की भविश्य वानी तो बताओ बपा सवेरम भजनम सारम सुझलो धारों सदलो धारों ये घर खुश्चियों शो भरने माला है शादी की शनाइया इस घर में बजने वाली है जल्दी इस घर में डब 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 शादी का बैंड ब बताओ वो तो वाग होगा उसको कोई पकर नहीं पाएगा वो डॉन कामिता बच्चल दोगा बुझारी फिर वही बात बाई को फिल्मी हीरो लोगों के बारे में मत बता घर के दमाद के बारे में बता दमाद क्या है उसको तुलवारों से खिलने वाला होगा जहां से आप सोच रहें वो वहां से नहीं आएगा वो कहीं और से आएगा बस इतना काफी है चाहिए आप वैली थोड़ा आनाज दे दो आपके जैह हर्यों महर्यों महर्यों यह को बूलemit के बात कब्रे मूझ elles कुंना चाहती ति उम्हांशी तुमने चोटी वहन को अच्छी तरह त्यार करो उसका होने वाला पती हरा वा बेटा नंदीनी के बाल तो चिडिया की घोसली की तरह लिख रहे हैं दादी मां आप चुप रही है आप नहीं समझेंगी मैं इसलिए पूछ रही हूँ इसके दुकान में ऐसे ग्राक आते होंगे ना दुकान मतलब वो जहां तुम यह सब काम करते होगे दुकान ओ अच्छा हाँ आते हैं रोज सु200 कमा लेते हैं रहा हुए ऑगर ये 1200 कमाएगा तो शेर में इसका गुजारा कैसा होगाम दादी मैंने कहाने यहां से बगवार म εδώ रही हूं घुसा क्यों हो रही फिरको बेटा इसे जल्दी से तैयार करके नीचे लेव बैं अब तुम रोग क्यों रह इसके लिए में क्या हसू और खोश हो जाओं? बोलो हसी आरी है ना? हसू? मैं बहुत सुंदर लग रही हूँ ना? पागल हो तुम मैं तुम्हें सुंदर किसी और के लिए नहीं बना रहा हूं मैं तुम्हारी सुंदरता तुम्हारे घर वालों को दखा रहा हूं मैं दिखाना चाता हूँ हाई भईया तुम्हारी मूझे कमाल की है आप ही कहते हैं न भईया मूझे मरदों की शान होती है भईया आपके लिए एक तोफा लाया हूं तोफा? ये लो भाईया आपके लिए तोफा वाह एक इवार में सिर्धड़ से अलग एक इवार में तीन सर्धड़ से उड़ेंगे भाईया ए बदी इसे संभाल के रख दो ठीक है भाई बैठो बहुत सुन्दर लग रही हो बेहन कहीं मेरी नजर न लग जाए बावा कैसी लगी मेरी बेहन कैसी लगी ये भाईया बहुत सुन्दर बिलकुल एश्वर्य राय बावा हम बच्पन में साथ खेले हैं तुम मुझे अच्छे भी लगते थे लेकिन मैं तुमसे प्यार नहीं करते हुँ कम से कम तुम तो समझो भाईया मैं अधनी को पसंद करता हूँ वो भी मुझे बहुत पसंद करती है काफी है शादी के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा अच्छा समोरत तैय करके मुझे खाबर कर देना बाबा तुम आज रूख क्यों नहीं जाते नहीं भाईया एक रेलवे कॉंट्रेक्ट लेने जाना है फिर कभी रूखूंगा चलता हूँ एई तुमने मुझे दिखाया कि मेरी बहन कितनी सुंदर है तुममें काफी अच्छी हो गेता है शाबाश थेंक्यू मुझे एक चांस दीजे मैं आपको भी बदल दूँ मुझे भी मेरे भूपती को भी थोड़ा सुंदर बना दो इसने आखरी बार पाउडर कब लगाया था पता नि अरे तु बोलना बोच जब आप अपनी बहन को सुंदर देखना चाहते हैं तो आप खुद क्यों यह सुंदर दिख सकते हैं भाई इस बच्चे को चांस दे के देखो ना भाई मान जाओ ना भाई बहुत पूरी हिरो की तरह दिखने वाले आपको मेरा वंसी हिंदी हिरो की तरह बना देगा सर्ट नंदिनी तुमने सबके सामने ऐसा क्यों कह दिया कि बाबा तुम्हें पसंद नहीं तुम्हारे भाई ने वह बात तो सबके सामने हसके टाल दी लेकिन अंदर से वह बहुत दुखी है आपने तो कितने आसानी से समझा दिया कि भाया कितने दुखी है लेकिन आप मेरा दुख नहीं समझ रही मैं उसी सिलसले में तुमसे बात करने आई हूं तुम्हारे दिल में कौन है बताओ क्या आप लोगों को पता नहीं है कि मैं किसे चाहती हूं लेकिन फिर भी आप सब लोग चुप हैं, कारण भाईया, जब तक भाईया मेरे दिल की बात नहीं समझ पाते, तब तक मैं भी उन्हें कुछ नहीं बताऊंगी, देखते हैं क्या होता है इन लोगों को निकालो यहां से, आपका फेशियल वाला चेरा इनको नहीं देखना चाहिए भाईया, पद्रा, बाहर जाओ, चलो रहे यहां से अरे हम साथ पूष्टों से यही काम करते आ रहे हैं, आरे मैं यही देख रहा था कि तुम लोग कुछ अलग करने वाले हो, आप एक किस बात के, आरे यह देखने के लिए, अच्छा, आरे जो काम मैं रोज करता हूँ, उसको देखने के लिए 100 रुपे दू, आरे उसी 100 यह क्या है? यह खीरा है, यह आपकी आंखों को ठंडा रखेगा, अच्छा होता है, खीरा आखों के लिए अच्छा होता है, मुझे थोड़ा सा देना मैं ने का, शीषा तू फोटो दिखारा है? यह किसी का फोटो नहीं है, यह तो आप ही है, मैं हूँ पकड़ता हूँ भाई मैं जब भी शिशा देखता हूँ बहुत गुस्सा आता है रिलेक्स, रिलेक्स सब कुछ हमारे भले के लिए ही होता है वैसे एक बात बता हूँ आप पहले से ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं क्या कहा, मेरी उन मूचों के बगएर भी पहले आप बड़ी-बड़ी मूचों के साथ जादू गण दिखते थे लेकिन इन छोटी मूचों में एकदम हीरो दिखते हैं आप मुझे दिलासा दे रहे हैं डॉक्टर पर वो लोग इस गाह में कभी नहीं रह सकते रिलेक्स, रिलेक्स आपने सिर्फ अपने बाली खोये हैं आप नहीं चाहेंगे तो भी वो वापस आजाएंगे आप चिंता मत कीजिए डॉक्टर, अगर वो मुझे मिल जाते तो मैं उन्ने निम्बू की तरा निचोड़ देता बहिया, आप जानते मैं आपको इस क्रिस्टाउस में क्यो लाया हूँ मुझे पता है, बार गया तो सभांसी उडाएंगे कह दिया, लेकिन ये बात एकदम सही नहीं यहां की हरियाली देखिए, यहां की धूब देखिए, आप सब कुछ भूल जाएंगे आप वहां देखिए, वो गिरगिट, इस दाल से उस डाल पर कुद्रा कितना अच्छा लग रहा है मेरी मूचें भी इसकी पूच की तरह थी औरे यार, इसको पिर ही आदा क्या, आप नारियल पानी पीजे, ए बाईया, एक नारियल दो पीर लो बाईया यह क्या रहा है, कार देखिए, भूपती नहीं है वो भूपती है हाँ भूपती नहीं हो मैं भूपती हो मैं भूपती हो मैं हाँ भूपती हो मैं हाँ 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 मुझे चोड़ दो भाई मैं कुछ बतारा चाहता हूँ वो लोग आपके सारे को मारे का प्लान मना रहे हैं भाई पिटे चाहे जाए जापू तोलसुन दर्बाद कि कि ऩाहे जाए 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 विशês कắ問.. अ... पार बने पाराख राख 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 शेर्ण भीन हम थ्ली रहा है हुआ को50 जया भास्ट आब हिसом को हुआ अचखे और हैख ऊट tant जिंग चला में और ये ये लेग, जे बहने बाइ कुऔ भाइ हाइ भाइ हाइ भाइ बड़ बने इम अब superstar भाइ रेख चलिए हॉस्पिटल चलते हैं नहीं रहने दो आपका खुन बह रहा है मैं बच्पन से नंदिनी को चाहता था लेकिन वो तुम से प्यार करती है ये जानकर मैं तुम्हें जान से मार देना चाहता था लेकिन तुमने मेरी जान बचाई नंदिनी के लिए तुम बिल्कुल सही हो नंदिनी का ख्याल रखना चल भाई इसी ने बाबा को मारने की कोशिश की यही है वो एई इसे गोधम में ले जाओ और बांदो अगर कल तक वेंकर ट्रेडी ने मेरे पैर नहीं पकड़े तो इसका सिर उसके घर के बाहर टंग दूँगा चल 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 पेरी दूप देवी मा आज मैं आपको एक बली चड़ाऊंगा ले किया उसे भाई वो हमारी कैद से भाग्या भाई पर वो भाग कैसे गया उसे मैंने यहां से भागाया मुझे डर था आप उसे मार देंगे तुमने यह तुम्हारी बहुत अच्छी किस्मत है कि तुम साथ दिनों तक हमारे महमान बनकर यहां पर रहें आज की बाद सात्मा दिन खतम शाम होने से पहले निकल जाओ नहीं गए तो सिर्क काड़ दूंगा तुम्हारा अब मेरी बात सुनो तुमने मेरे दुश्मन की जान बचाई है तुम कभी मेरे परिवार का हिस्सा नहीं बन सकते निकला बस एक बात कहनी है यहां गाम के लोग आपकी बात सुनते होंगे लेकिन वो जो फैसला लेता है उसको कोई नहीं मिटा सकता और उसने कहा है कि नंदनी अगर आप किसी को दिल से चाहते हैं तो वो आपको मिलकर ही रहती है देखो बेटी हाल लड़की के माबाप हमेशा तीन आउसरों का ही इंतजार करते हैं उसके जनम होने का बड़ा होने का और शादी बेटी अपनी शादी के लिए अपने भाई की ही बात सुनो मेरा भूपती हमेशा तुम्हारा भलाई सोचता है मैं तुम्हे और तुम्हारे भाई को बहुत अच्छी तरह से जानते हूँ जिस दिन से मैं इस घर में आया हूँ उन्होंने मुझे तुम्हें सौंते हुए कहा था कि मैं तुम्हें बेटी की तरह संभालूँ कुछ जिमेदारियों के लिए कुछ त्याक करना पड़ता है एक लड़की को बहुत से समझोते करने पड़ते हैं अगर तुम अपने भाई को खुश देखना चाहती हो तो तुम्हें भी खुश रहना होगा तुम्हारे भाई इस गाउं के लोगों के साथ न्याय करते हैं तुम्हारे साथ न्याय कैसे करेंगे बरुसा रखो अरे इस दलदल से बाहर निकल यार और खुशी से रहे तेख मैं कितना ज़्यादा खुश हूँ अगर तुझे खुश रहना है तो इस दलदल से बस कर कितनी बगबग करेगा मैं नंदनी के बारे में सोच रहा उसके बारे में मत सोच उसका भाई तुझे काट नलेगा आप बंदूग लेके क्यों बैठें आपने वमसी को शाम तक का वक्त दिया था न भाई की चेतावनी के बाद अब वो इस गाउं में पैर रखने की कोशिश नहीं करेगा तो पर बंदूग किसलिए इस बंदूग की गोली में मेरे दुश्मन का नाम लिखा है नहीं छड़ूंगा सुनिए जी वेंकटेश ने कहा है कि गन्ने के ट्रैक्टर शाम की पूजा के लिए कि यहां आ जाएंगे ओ ठीक है नंदिने अंदर ही है जाकर देख लीजिए नंदिने आओ भाईया देखिए मैंने वो सब कुछ बनाया जो आपको पसंद है क्या तुम आजकल इसलिए उदास रहती हो कि मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी मैं चाहती हूँ आप खुश रहें तुम भले ही अपना दर्द चुपाने की चाहे जितनी मर्जि कोशिश करो पर मुझसे कैसे चुपाओगी आप वंशी को पसंद नहीं करते यह आपकी मर्जी है मैं वंशी को पसंद करती हूँ यह मेरी मर्जी है हम दोनों की मर्जी कभी न कभी तो एक होगी न ये तुमने सच कहा, अरे ये हमारे खून में है, एक बार जो हम फैसला लेंगे, वो हमारे लिए आखरी फैसला होगा, आखरी अगर हम किसी को दिल से चाते हैं, तो वो हमें जरूर मिलता है कितनी गर्मी है, मुझे बार बार टॉलेट जाना पढ़ रहा है ये ठीक तो नहीं है, पर ऐसे काम चला सकीते हैं, थोका काला है, लेकिन चल जई इस काव में गुंडे ही नहीं, इस तरह के लोग भी रहते हैं क्या बिलकुल डाउट नहीं है, जैसे ही बूपती गन्ना की चिगा, वो फट जाएगा आदे गंडे में बैंगलोर की ट्रेन है, तु निकल जा, और तुम, मुझे कुछ नहीं होगा, तु निकल भाई, ये पहली फ़सल है, यदि आप हमेशा की तरह एक गन्ना खिचेंगे, तो हम ये फ़सल मंडी में भेज सकते हैं इस बार मैं नहीं की चूंगा, इस काम के लिए मेरी बहन के हाथ सब सशोब हैं जानती हूँ तुमारे बहन तुम्हें बहुत प्यारी है, लेकिन साल उसे ये काम घर का मुख्या ही करता आया है, ये प्रथा बदल नहीं सकती, तुमें ही करना होगा हाँ भाईया, आप ही जाएए, मुझे ही करना होगा, ठीक है उपती तुमने खत्रा मोल क्यों लिया? नंदिनी के लिए तो नहीं, मैं नहीं चाहता था कि गाउंवाले अपना भगवान खोदे अगर मैं मर जाता तो तुम्हारे रास्ते का कांटा साफ हो जाता ना? अगर मुझे आपके बेहन मिल गई, तो मेरी जिन्दगी सबर जाएगी लेकिन अगर आप जिन्दा रहे, तो गाउंवालों की जिन्दगी सबर जाएगी मैं चलता खुद के बजाए तुमने मेरे लोगों के बारे में सोचा यही, यही बात पसंद आई तुम इस गाउं के दामाद बनने के लाइक हो पर इसमें तुम्हारी कोई बड़ाई नहीं मेरी बेहन की है, दंदिने तुम्हारी पसंद बहुत अच्छी है अच्छी बगड़के बाल काटता हूँ उन्होंने इसके उसी हाथ को तोड़ दिया मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है मैं तो यह सोच रहा हूँ कि आगे क्या होगा जो होना है वो तो होगा, आप रोग निक सकते वो आ रहा है तेलंगाना आएगा तो कोस्टल भी आएगा कोस्टल आया तो रॉयल सिम्मा भी आएगा मैं चिंता क्यों करूँ जी जी आपको क्या समझ में नहीं आ रहा उस वमसी की राशी मुझे पता है पर इस राशी का क्या करूँ दर के मारे विरिशब राशी के पसी ने निकल रहे है इसका मतलब वो सिंग्राशी का होगा तू चूप रहेगा कि जान से मार दू अच्छा पहले उस वमसी ने भूपती की लोगों को मारा उसके बाद उसने तुमें मारा और भूपती की जान बचा ही अब वो उसे भचा के करना क्या चाहता है मुझे उसकी पॉलिसी को समझने नहीं आ रही है उसकी पॉलिसी से तो लगता है कि वो पहली बार में सबको मारता ही है माँ भारत में कृष्ण भगवान पांड़ों की तरफ से थे यह किस साइड से पता नहीं चाहा है मैं उन दोनों को नहीं चोड़ूँगा इनों ने तुम्हें और दोर बच्चों को मारने कली नहीं नहीं चुप करता हूँ अब वो भूपती घाल छेर की तरफ घूम रहा है तो क्या हम लोग साइब की तरह बिल में घुझ जाए जी जाओ समय आएगा तब फन निकाल कर उसे डस लेंगे बिल में सीलिंग फेल लगा ले न गर्मी बहुत पड़ती है लो पंड़िशी आगए उन्हीं से बुझ लो चोड़ना वो अपना पुझारी है आईये आईये हम सब लोग आपका कपसे इंतजार कर रहे थे काफी देर हो गई बैठी अरे भाई ये क्या कर रहे हो चलो बैठो श्रिमान जी ये क्या आप शेर जैसे दिखते थे अब बिली जैसे दिखने लगे है अरे वो सब बखवास शोड़िए जल्दी से हमारे सापका भविश बताईए बताताओ बताताओ इनका भी भविश और आपका भी मेरा भविश बताने की कोई जरुरत नहीं है सापका बता दो वही काफी है परवतों के देवतार रेड़ी का भविश बताओ ये बहुत परिशान है श्रिमान आप एक परिवर्तन काल से गुजर रहे हैं और श्रिमान भाग आपका साथ नहीं दे रहा है ये सब बगवास कर रहा है इसकी बात मत मनना दूसरों के खेत आपके नाम हो जाएंगे इनके कितने बार बोला तुझे बीज में मत बोला कर बाहर के लोगों के सामने मेरा कच्रा हो जाएगा चीडिया के बारे में छोड़ दीजे गुरू जी पॉलिक्स के बारे में कुछ बताइए इस साल मंत्री आप ही बनेंगे गुरू जी कितने साल होगे किसी ने मुझसे बात कह नहीं नहीं ए सरसुदी मेरी बात सुन तोड़ी चीनी लेकर आना मैं इनका मुझ चीनी से बढ़ दूंगा इनका चीनी से क्या होगा शराब की पूरी बूतल देदो इनको ने स्रिमान हाप से काम चलेगा वो भी ले लो स्वरक की अपसरा यहां पे फूलों के साथ सजीवी यह लड़की है कि बिजली इसे में ले जाओ क्या ए गुरुजी बैट जा बैट जा मेरा भविश्य बता चल तो अंदर जा इसको अपने साथ मिठाए परवतों को देता खोशो के आशिरवाद देंगे अरे पुजारी जी इनकी जिनता छोड़िए अभी इनका भुष्य बताई तो आपका है गद्धी उसको मिलेगी किसे आप जीते के लेकिन वह हारेगा नहीं यह तो वैसा ही हो रहा है जैसे शादी आपकी हुई स्वागरास को मनाए मैं अची बास सुनना चाहता हूं तुम लोग क्या बक्वा देवता मेरी भलाई इसमें हैं तो वेंका ट्रेटी भगवान की भी नहीं सुनेगा यह ले चल भाग क्या समझाओ मैं हेमा हो जया हो कोई भी हो रहा हरा श्रीमती जी से पुरानी साड़ी मांगना चाहता हूं पुरानी साड़ी क्यों पेन रखी वही लेजा अब निकल जा चाहें से नहीं सो पाऊंगा इसका मतलब यह बभी सोईंगे नहीं क्या हुआ दादी वहाँ देखो इसे क्या हुआ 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 हालो लोग ऐसी उदासी शादी के बाद दिखाते हैं तो मभी से ही बताओ हुआ क्या आप सब तो अब बहुत खुश हो ना तो खुश नहीं होना चाहिए ऐसी बत नहीं है मुझे आपको मनाने में काफी समय लग गया लेकिन मेरे पिताजी को मनाना बहुत ही मुश्किल काम है वमशी तुम अब अकेले नहीं हो मैं अभी तुम्हारे साथ हूँ तुम्हारे पिताजी आखिर करते क्या है वो हाई कोट में जच थे अरे पहले क्यों नहीं बताया मेरा काम आसान हो गया न्याय और अन्याय के बारे में उनमें ज़्यादा समझ होगी वो तुम्हारे प्यार के साथ जरूर न्याय करेंगे मैं तुम्हें जबान देता हूँ ये होके रहेगा भाई आप तो मान गए मगर उसकी पिता जी नहीं माने तब अगर पिता जी नहीं माने तो इसकी माँ को मनाऊंगा क्या हुआ कब तक तु ऐसे लड़कियों की तस्वीर देखता रहेगा जब तक मेरे बेटे की शादी नहीं हो जाती तब तक तुमने कहा था कि वो दोस्त की शादी में गया है वापस आ गया है इसलिए फोटो सेशन हुआ ना मुझे हर हाल में एक अच्छी मैचिंग चाहिए डाडी डाडी ऐसे तो कोर्ट रूम में बलाते हैं हाँ इंकल डाडी भाईया का है मैं भी उसी का अंतिजार कर रहा हूँ एक घंटे हो गया उसको अंदर गए हुए भाईया बाईया क्या हुआ ज़र अपने हाथ दिखाओ पर बताओगी क्या है बोलाना हाथ दिखाओ मजाग बंद करो भाईया मैं चाहती हूं हर जंद में तुम ही मेरे भाई बनो सच में या पैसो के लिए ओ भाईया मेरे प्यारे भाईया चलो पैसे जल्दी निकालो यह सुर क्यों पिगड़ गया देखो नमात्मा गांदी कितने उदास दिख रहे है अच्छा बड़े फ्रेम वाले गांदी ची यह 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 लो देखो ने इस नोट में गांदी ची कितन को सुकून मिलता है अंकल हाई अंकल कम कम वाट प्लेजन सप्राइज मैं अकेली नहीं आई हूँ है हैंसम का है वह अपने रूम में है कम क्या हूँ अंकल ऐसे क्यों देख रहे हैं नहीं बेटी अभी फोटो में देखा था सामने देखके सौक हो गए मैं वमशी को शौक देने ही आई हूँ आई हूँ अंकल चार नमर वाली लड़की भी आएगी हाई अंकल मुझे क्यों नहीं बता है कि तुम भी आ रही हूँ जिससे मिलने आई हूँ उसे भी पता नहीं है यह क्या हो रहा है यह चारो लड़किया एक साथ क्यों आई यह चारो लड़किया और सबको अंकल वम्शी के दिल में हम लोग में से कोई नहीं है वो किसी और से प्यार करता है मैरे जाब made in heaven अंकल और उसे साबित करता है हमारा सच्चा प्यार अगर आप 100% जज हैं, 1000% पापा भी है तो वम्शी के प्यार के साथ नियाए ज़रूर कीजिए अंकल इतिहास में उन्हें मारते थे जो प्यार करते हैं लेकिन प्यार को कोई नहीं मार सकता गुडबाय अंकल तो महारा बेटा अच्चा चटका दे रहा है मैंने चार वेदों को देखा, 4000 कुंडलियों को देखा उन्हें से चार लड़कियों को चार दिशाओं से चुना अबे पाच्वी लड़की कौन है भावा भाईया, वो तुमसे बहतर पोजीशन पर है अरे चुप करना, मुझे तो चिंता औरी की आगे क्या होगा चिंता करने की कोई ज़रूर्द नहीं फर्स्ट इड मेरे साथ रहेगा ना और में एमर्जेंसी एट के साथ वामशी शेर तहार है चियर्स उन चार लड़कियों को चुननों में मुझे दो साल लग गये लेकिन तुम्हार एक झटके ने मेरे सारे सपने को तोड़ दिया वाट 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 शॉट लेकिन फिर भी मुझे गर्व है आखिरकार मेरे बेटे ने किसी को चुन लिया वो भी मिना मुझसे पूछे हुए चलेगा मुझे कोई फरक नहीं पड़ता I am proud of you my son Come on फिर तुम उस लड़की को तुम्हारी मा और मुझे कब दिखा रहे हो आप उसका photo देखेंगे No more photos sentiment काम नहीं आएगा सीधे live देखेंगे मुझे बहुत खुशी है कि तुमारी बहन की शादी एक अच्छे घर में हो रही है बहुत खुश हूँ मैं आप सब लोग यहीं पर है मुझे पता है कोई मेरी help करो फ्लीज यह सब क्या नाटक है आपका get up setup बदलने के लिए वंशी ने यह सब भेजा है क्यों इस get up में बुरा ही है क्या यह get up आपके गाउं के लिए तो ठीक है मगर जज के हैं आपनी बेहन का रिष्टा ले कर जाएंगे तो अब उनके लेवल के लिए उनके status के लिए उनके reputation के लिए देखा ना मैं उनका नाम लेता ही कितना उपर पहुंच गया अगर ज्यादा बोलेगा तो यहीं लटका रहेगा तू बहले तुम लोग मुझे ऐसे मत देखो जैसे हम गुनेगारों को देखते हैं मैं मेमानों के साथ अच्छे से पेशाऊंगा और इज़त से बात करूँगा उनसे ओके देख मेरे बाई तू बात से मुकर नमत रिष्टा कबूल कर ले मा यही है बाबी क्यों जी लड़की बहुत सुन्दर है ना बहुत सुन्दर है मुझे लगता है कि मैने उसको कई देखा है मैंने पहले से देखा नहीं लेकिन मुझे ये आदमी घड़बर लग रहा है यह तुमारा पुलिस वॉल माग बोल रहा है रिटार होने के बाद पुलिस पुलिस नहीं रहती या देड़ी ये मिस्टर भूपती है नमस्का नमस्कार जच साब ये मेरी पत्नी वो बहन नंदिनी और वो मेरी दादी और मैं डॉक्टर वेदनातर एडडी ऐसे बोल रहे हो जैसे राजशकर एडडी हो ये है भद्रा और ये बली अपने भूपती जी के राइट हैंड और घर में हो मैं चाहूँगा हमेशा तुम खोश रहो कि अच्छा आशिरवाद था मुझे पसंद आया कल की बात तो कोई नहीं जानता लेकिन ये आशिरवाद हमेशा रहते हैं हां भाई सही का ये आपका भाई है जी नहीं तो आपको ये भाई है क्योंकि ये चोटे भाई जैसे हैं देख क्या रही हो भावानी दो ना ये क्या है ये आपके लिए है मुझे इसा पसंद नहीं है ये हमारा रिवाज है दो इने लीजी अ सर आपका बेटा मेरी बहन से प्यार करता है अगर हम इनकी शादी करवाँ दे देखे भूपती जी ये जो प्यार है ना इसमें दो दिलों का संबंद होता है लेकिन शादी दो परिवार से संबंदित होती है मेरे इसाब से शादी कोई घर की सजावट नहीं है वो घर की अच्छा मैं दो दिन के बाद यहां आऊँगा आशा करता हूं आप अच्छी खबर सुनाएंगे नमस्ति चलता हूं सर सभाल के जाईए अब मेरे पास उनकी फोटो भी है वोइस रिकॉर्डिंग भी है उसके एरिया के ऐसाई से बात करता हूं उस भूपती का इतियास नि जरा खोल के बताओ वो जजज के ओदे से रेटार नहीं हुँँएं रिजाइन किया हुनोंने ८ह रिटायड जजज के बारे में सुना था फिल्साइन जज क्या होता है वो प्रेश्टिज पटवर्दन है असल में हुआ ये था जस्टिस पटवर्दन साहब मैं जस्टिस पटवर्धर नहीं हूँ, जश्ट पटवर्धन हूँ, आपने जॉप से रिजैन क्यों किया, कोर्ट में मेरे सामने एक अपरादी खड़ा था, वो काफी बड़े लोगों को जानता था, उस अपरादी को छोड़ने के लिए उपर से बहुत प्रेशर आये थे, वो चाते थे परिवार के लिए मैं उसको छोड़ दूँ उस ड्रग डीलर के करण कितने बच्चे बरबाद हो गए यंग जर्णेशन एकदम खराब हो गई ऐसे आदमी को छोड़ दूँ इसलिए मैंने उस ड्रग डीलर को पांच साल की सक्स सक्स सजा सुनाई और अपने जॉब से वाह वाह कई जज तो महान है प्रेस्टीज पटवर्धन मेरी बेहन का ससुर है अच्छा उसका क्या हुआ किसका वो मुझरिम जिसको जज ने सजा सुनाई वो उसे पांच साल की सजा हो गई वो एक दो दिन में बाहर आने वाला है ये उसका फोटो अरे बले इससे ज़रा याद रखना वो किसलिए भाई ये दिखा तो इसका सिर काट दूंगा मेरी बेहन के ससुर का दुश्मन मेरा दुश्मन जहां तक मुझे पता है इन 25 सालों में पहली बार तुमने कोई अच्छा काम किया है आईए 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 नमस्कार जट साब नमस्कार आईए बैठी डॉक्टर वैदनाजी नहीं आए रात को हैदरावादी बिर्यानी खाली थी इसलिए बातरूम का ही चक्कर लगाए जा जैसे शादी के लिए दूलन की कुंडली निकालने पड़ती है उसी तरह मैंने आपकी जर्म कुंडली निकाली है पर किसी जोतिश्य नहीं पुलिस और प्रेस से टाइम्स वारताहर ज्योती हिंदुस्तान आपका एतिहाज इन सब में छपा हुआ है अगर आपने इस सब कुछ स्वतंद्रता संग्राम के लिए किया होता तो शायद आपको भारत रत मिला होता लेकिन आपने ये गुणा अपने अपने स्वारत के लिए अपनी गलतियों को छुपाने और अपनी ताकत दिखाने के लिए कि आया है आप एक खुनी है आप एक तना शाह है आपको पता यह क्या है? Indian Penal Court इसके अंदर हर गुणा के लिए एक सेक्षन है जो गुणा आपने किया है किसी भी सेक्षन के अंतरगत आपको सजा मिल सकती है ये सब कहानिया पुलिस ने लिखी है जो कहानों के लिए थोड़ा कडवी है किसी केस में मेरे खिलाब कोई सबूत नहीं मैं कभी कोर्ड में मुझरिम सावित नहीं हुआ आपके खिलाब कोई सबूत नहीं है लेकिन आपने ये नहीं कहा कि आपने कुछ किया भी नहीं है आप मुझसे इस तरह से बात नहीं कर सकते हैं आप जैसा इंसान इस घर के लिए बिलकुल ठीक नहीं है आप एक ताना शाह हैं एक दम खतरनाक अगर आज आप किसी को मारेंगे तो दस साल के बाद आ करके उसका बेटा आपको मारेगा और तो और वो मेरे बेटे को भी मार सकता है मैंने इसको पालपोस कर बढ़ा किया है आपके गुनाहों की पली देने के लिए नहीं सुनी जी चुपकर मैं इसकी शादी कहीं और करवा दूँगा तुम अपनी बहन की और कहीं करवा दो क्यों बेटी मैंने तुम्हारे भाई को भला बुरा का तुम्हें बुरा लगाओगा ना तुम्हें दर्द समझ में आता अगर तुम उस घर में जनम लेती जिन्हें तुम्हारे भाई ने मारा होता ये तुम्हारी बतकिस्मती है कि तुम इनकी बहन हो जट साप, ये रिष्टा वंशी और नंदिनी के बीच है, मेरे और आपके बीच नहीं, मैं बेहन की खुछी के लिए कुछ भी करूँगा आपको क्या चाहिए, मांग कर देखो, लाख मांगोगे, करोड दूगा, अगर घर बोलोगे तो पूरी गली ही खरीद दूगा सब मेरे खांदान को चानते हैं, साथ पीड़ी से, मेरे लिए ये रद्दी कागज हैं, जिसके मन में भी जो आता है, बस लिख देते हैं अब बोलो, मुझे दौलो दौलत नहीं चाहिए, इजददार परिवार चाहिए, आप में और मेरे में ज़्यादा अंतर नहीं, आप जैसा आदमी एक साइन करता है और किसी को फांसी हो जाती है, उसने कुछ किया हो या नहीं, मैं भी लोगों को मारता हूँ, अगर किसी के अचाह हूँ, ये तो मेरे इलाके में आके पता चलेगा आपको, आप में कुछ ज़्यादा ही गुस्सा है, मार्ध होने की निशानी है, आपको पता है, शादी क्या चीज होती है, जिंदगी भर कर साथ, तुमसे रिष्टा जोड़ के कुछ जी नहीं सकता, गेट आओ, यह मैं ही नहीं, हर किसी को प्यार के आगे जुकना ही पड़ता है, आप दूले की तरफ से हो, आप हमसे एक कदम आगे ही हो, हम लोग लड़की वाले हैं, हम आपसे दस कदम पीछे ही हैं, एक भाई होने के नाते, मैं कुछ कहना चाहता हूँ, हम हर फैसले के लिए हाई कोट मे अपील कर सकते हैं, आप हमारे हाई कोट हैं, इसलिए मेरी बेहन के प्यार के साथ नियाय कीजिएगा, मैं जल्दी ही वापस होगा, नंदे ने अपने ससूर से आशिरवात लाओंगे। आप बोल रहे हैं, मैं डॉक्टर वैदनाथ बोल रहा हूँ, रात को हैदराबाद बिर्यानी कुछ ज्यादा हो गई थी, तो पच्चे नहीं रही है, कौनसी दवाई लू हूँ, अरे, आप भी तो डॉक्टर हो, मेरी फीश थोड़ी ज्यादा है, वो जज है तो क्या मेरे पोते के बार में उल्जी सीदी बाते करेगा, वो इस रूटरा देवी का अच्छीता से जानता नहीं है, अगर मैंने साड़ी बांदीर हाथ में तलवार खीच ली ना, तो चोड़ों तरफ लाशे लाशे देखने को मिलेगी भड़ाया जच का बच्चा, दादी मा, श एक बार हाँ कर दो, उस जज का सर तुमारे कदमों में पड़ा होगा, हाँ भाई, काट डालेंगे उससे, आप, अप, एसे हस क्यों रहे हैं, उस जज ने गलत क्या किया, उसने मेरे बारे में बताया, यह बताया कि वो अपने बेटे से कितना प्यार करता है, मेरी जिन्देगी में पहली बार मेरे सामने कोई खड़ा होके सच बोल रहा है, मैं उस जज का सम्मान करता हूँ, और वो भी मुझे जल्दी समझ जाएंगे, और वो भी मुझे उतना ही सम्मान देने लगेगे, नंदिनी, मैं तुमसे वादा करता हूँ, कि ये शादी जरूर होगी, किसके नाम से पूजा करानी है, वामसी, मेरे होने वाले जीजा, उनका गोत्र, गोत्र, अक्षे धारी, आप लोग आरती लेजिए, ए, रोक, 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 लगता है, ये इसी शहर की है, आज देखते हैं, ए, ए, चल जल्दी बट, भाई, आज करो जज के बेटे के साथ घुम रही है, शादी भी करने वाली है, आज चला रहा हूँ, चला रहा हूँ, भगा, भगा, ख़ड़ो तेज चला, आज चला रहा हूँ, आज नीने चाहिए, आज पांस साल के बाद मैं जेल से बाहर निकला हूँ, मुझे रिसीप करने के वज़ा है, तु रोड़ो पे घुम रहा है, अरे भगा, आप नहीं जानते वो, लड़की, कौन सी लड़की, जज की होने वाली बहु है, उस जज की बेटी को उठा, तु आज उसका रेप करना, इसका रेप बाद मैं करेंगे, जो भी इस देश में पैसा कमाता है, उसे टैक्स भरना पड़ता है, लेकिन तेरे बाप ने मुझे पांस साल के लिए जेल में भेजा, और मैं एक रुपिया भी नहीं कमा पाया, और तेरा बाप करोड़ पती बन गया, अब तेरे बाप को भरना पड़ेगा मेरा टैक्स, मतलब एक साल का एक करोड़, और पांस साल का पांस करोड़, तेरा बाप पांस जन्मों तक घूल नहीं पाएगा, जो अभी हम तेरे करेंगे देखती रहना तुम क्या करते हैं चोटो पहले ये डील तुम साइन कर लो उसके बाद तुम्हारे दोस्त भी साइन कर लेंगे कर दो करें अब करें चोड़ना यार अचा बता डीजीपी क्या करेगा वह कमिशनर को फोन करेगा कमिशनर पुलिस को फोन करेगा एक बार पुलिस में काम प्लैन हो गई तो वो लोग श्वेता को जिंदा नहीं छोड़ेंगे मैं इनसे 20 साल से डील कर रहा हूं तुम ये बास समझने पाऊगे बलाई तुम श्वेता के पिता हो लेकिन वो इन आथों में भी खेली है मुझसे पैसे जमा किये है मुझे श्व तुम थी तो हो नो बेटी मैं बिल्कुल चीकूँ था इंगाट बेटी तुम उनसे कैसे बचके निकली नबस्ते जट साहाब आप यहां क्यों आए मैंने कहा था ना मैं जल्दी ही आऊंगा और मैं बादा नहीं तोड़ता मैं आपका फैसला सुनने आया पटवर्धन का सुनाएवा फैसला कभी बदलता नहीं है तुम्हारे जैसे लोग तो कभी बदलेंगे नहीं गाउस आकर कि चार दिन नहीं बोड़ रहे हैं फड़ी तिर पहले आपने थैंक गॉड कहा था आपको थैंक गॉड को नहीं इन अंकल को कहना चाहिए यह क्या बोड़ रही हुए यह नहीं नहीं है यह बली हाँ बाई मेरी बेहन के ससुर को इससे कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए थी ना आपने कहा था इसका स्थर काट देंगे है कौन है भी तूँग भाई तूँग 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 आये! जोई! जो! बाइ! बाइ! बाइले! हुआ इइ! बाइले! तुने भाई पे हाद रुखाया, अब तु सन्ना नहीं बचेगा, क्या हो खानेगा ये? भाई, इस कमेने को जान से मार दो, मेरी बेहन के सजूर को दुबारा तकलीद दीना, काट के रख दूगा कौन था भी ये? मैं अपनी जिल्दगी में किसी का ऐसान पसंद नहीं है, ये मेरी बेटी को बचाने के लिए टैड़ी, अंकल अगर पांच मिनट भी देर से आते हैं, तो मेरी जिन्दगी बरबाद हो जाती, आप इन्हें पैसे दे रहे हो, अगर मजी कुछ हो जाता है, तो भी आप पैसे ही देखते रहते हैं इस देश में रोज हजारों रेप केस कोट में आते रहते हैं, कुछ गुनेगारों को सजा मिलती है, लेकिन एक लड़की की खोई इज़त एक जज़ वापस नहीं दे सकता रो मत बेटी, तुम्हारे पापा को तो सिर्फ जयाए धार्म से मतलब है, और किसी से कोई मतलब नहीं अब कुछ समझ में आ रहा है मेरे, ये काम करके तुम दिखा रहेगो, तुम अच्छे इंसान हो, तुमने मेरी परिवार का दिल जीत लिया है, लेकिन तुम मेरा दिल नहीं जीत सकते, उसके लिए तुम्हें अपने गाउं के लेक्षन जीतना होगा, बीना किसी वाइलेंस किसी और की बातों में भरुसा नहीं करना चाहिए, आप मेरे गाउं आईए, फिर मुझे देखिए, मैं अच्छा आदमी हूँ या बुरा आदमी हूँ, आप डिसाइड कीजिए क्या हुआ जद साब, आप मेरे गाउं को देख कर हस रहे हैं, नहीं मैं आपको देख कर हस रहा हूँ, आपके घर जाने के लिए, आपके साथ पांच गड़िया आगे, पांच गड़िया पीछे चल रहे हैं, और सो लोग सिक्यूरिटी के लिए हैं यह सिक्यूरिटी मेरे लिए नहीं, आपके लिए है, आपने अपनी जिंदगी में बहुत सारे फैसले सुनाए हैं, कुछ लोगों को न्याय मिला है, कुछ लोगों को नहीं, कोई भी किसी भी वज़ा से आपसे बदला ले सकता है, आप मेरे महमान है इस वक्त, आपको नहीं होना चाहिए इतना ही नहीं, उनके पास कटिंग करवाने के लिए बड़े-बड़े हीरो लोग आते हैं, लड़के का थोबड़ा भी अच्छा है, इनकम भी अच्छी है, अब दोनों की बस शादी हो रही है अब दो, ये शादी नहीं हो सकती ये आप का कह रहे हैं, आप ही न तो कहा था, कि आप उन दोनों की शादी करवाना चाहते हैं, चाहे जितना भी खर्चा हो जाए आप भरेंगे, वो गया जूट था क्या? मुझे लगा वंशी की शादी है इसे घर से होगी, इसलिए मैंने सिल्के साडी खरीद ली अच्छा, क्या तुमने तीन सफेज चादारों तक ये शादी के रात के लिए नहीं खरीदे? मैंने तीन जोड़े तीन रातों के लिए खरीदे हैं मैंने काम करो, उनको अपने घर बुला, उनके सामने मुझना करो, धक धक करने लगा, ओ मोरा जियरा, डरने लगा, सजना, ऐसा का होगी, तो आप जाकर तुम्हारी खुजली मिटेगी, चाल पागल कहींगी, आप यहां पर क्यों गड़ी है, चाल अंदर जा वो भूपती जो भी चाहता है, वो उसे नहीं मिलना चाहिए, वो कैसे जीजा, जाज को मार देंगे, फिर शादी रुख जाएगी, अगर जाज और पुलिस वालों को आप मारेंगे, तो लोग आपको फैसिस नहीं, नेक्सलाइट कहेंगे, एक फैसिस सो नेक्सलाइट के पराबर होता है, देखना मैं उसे किसे मारता हूँ, इस पर भी एक कहवत है, भोगने वाला काटता नहीं, चुपकार, इस बार भोगोंगा नहीं, काट लूँगा, आंटी जी, कब चलेंगे कांची, क्यों, अभी से तिरत करना चाहती हो, नहीं, शादी के लिए अच्छी स साड़ियां कांची में ही मिलती है, कांची नहीं, हम कला मंदिर जाएंगे, बैतरिय साड़ियों का एक ही स्थान, कला मंदिर, कुकट पढली, दिलखुश नगर, अमर पेट, इतना हिलो मत भावी, एई, ये क्या, मुझ पे रोब चमा रही हो, मैं आपकी ननद हो ना भाव क्या बोला, इसे डाड़ी, इस नड़की को क्या बोलाया तुमने, भावी, इसका एक नाम भी है, क्या हो, ननदनी, करेक्ट, इसको इसी नाम से बोलाओ, भावी इसको शादी के बाद बोला, क्यों गुनो नाम से भावी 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 मेरे प्यारी भावी मेरी अच्छी भावी क्या बात आपने इतना खाना बनाया क्योंकि हम आया है नहीं बेटा रोज बनता है तो सुब़ शाम इतना खाते हैं रोज इस घर में 30-40 लोग खाना खाते हैं अमारे घर से कोई भूका नहीं चाहता डादी, खाना कैसा लगा? खाना तो अच्छा ही है, लेकित थोड़ा तीखा ज़ादा है जट साब, खान वाले तीखा भी ज़ादा खाते हैं, प्यार भी ज़ादा करते हैं नंदिनी, तुम भी हमारे साथ खाना खाओ मैं बाद में खालूँगी आंटी सब कुछ तो यहाँ है, हमें और कुछ नहीं चाहिए, तुम बैठो रहने दीजे, मैं बाद में खालूँगी बुरा मत मानिएगा, नंदिनी का आज उप्वास है उप्वास है? पर किसलिए? उसने साथ शुक्रवार का व्रत रखा है, ताकि उसे वो मिल जाए, जिससे वो प्यार करती है वो शुक्रवार को पानी तक नहीं पीती क्या है यह? मैं तुम्हारे लिए जूस लाया, इसे जल्दी से पीलो और अपना व्रत तोडो मैं कोई भूख हरताल पे नहीं हूँ, उप्वास है मेरा भगवान से कुछ मांगना, एक भूख हरताली हो गई ना? मैं भगवान से क्या मांगूंगी? अपनी पसंद के लड़के से शादी करना, ये भी तो मांगना हुआ, अगर ऐसा नहीं है तो ये पीयो नहीं, आज मैं कुछ भी नहीं पी सकती दिन बीच चुका है, बारा बच चुके हैं, अब तुम ये पी सकती हो नहीं पीऊंगी, तुम पिला दो आहा, क्या किस्मत है मेरी देखा है पहली बार, साजन की आँखों में प्यार अब जाके आया मेरे, बेचे नहीं को गरार वाह, क्या बात है बेटा, अपने पतनी से इतना प्यार तेरे पापा के साथ मैंने कितनी बार जगड़ा किया लेकिन उन्होंने एक बार भी मुझे खाने के लिए नहीं पुछा और तुने भी तो खाने का छोड़ एक ग्लास पानी तक नहीं पिलाया जब मैं एक बार फिसल गई थी ना, तो कहा बोन स्पेशलिस्ट के पास लिए चलो तो भाईया ने कहा कि अमरे तांजन लगा लो, मुझे पर थोड़ा सा भी नहीं दिखाया इसलिए तो कहते हैं बीबी आने के बार सब पराय हो जाते हैं तुमने भी तैसे किया, अच्छा जाने दो यहाँ पर सब लोग नंदनी का व्रत तुरवाने के लिए कुछ न कुछ लेकर आए हैं लेकिन कोई खिलाएगा नहीं, बेटा तुम किसे के बात मत सुनना, पिलाओ जल्दी पिलाओ न बेटा जट साब, यह पूरा का पूरा बाग आपके बेटे का बाग है अगर हम कुछ दिल से चाहते हैं, वो हो के ही रहता है बाई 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 बेंगेट के आपने घर पर आम कर दें भाई चलो रहा है अगर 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 तुम लग जो कर रहें गोलता है सेक्शन 337 के अतररत, तुम लोग कंदर डाल दूँगा रख जा भाई तुम रुकने के लिए क्यों बोल रहे हो, एक एक पो काट देंगे हम हम इने मार सकते हैं, पर मैंने जट साब से वाधा किया है अरे? क्या उनोंने आपको बहुत मारा डाड़ी? यहां हर कोई किसी को बेवज़ा नहीं मारता है तुमारे भाई के तो हर जगे दुश्मन है सच है बेटा, जो धर्म की रहा पे चलता है, उसके बहुत सारी दुश्मन होते है अरे ठीक है ठीक है बेटा, आपको उठने की जरूरत नहीं बेटा हम आपके शहर में आये थे और आपके शहर में हम पांच दिन रुके थे वहां हम लोगों ने देखा कि वहां आम लोगों के लिए हर गली में एक न एक मंदिर जरूर है मैं ये तो नहीं जानती, उन मंदिरों में भगवान उनके कश्च दूर करता या नहीं लेकिन इस चोटे से गाओं में अगर किसी को परिशानी होती है न तो वो हमारे दर्वाजे पे आता है और उसके परिशानी दूर हो जाती है, मैंने जिन्दकी में आज तक ये नहीं देखा लोगों की बाते सुननी पड़ रही है, उसे मारवे खानी पड़ रही है मेरे पोते ने आज तक इतना नहीं सहा बहुत हो गया बेटा, बहुत हो गया, वो तुम से मुकाबला नहीं कर रहा है वो अपनी बेहन के लिए समझोता कर रहा है आप यहां महमान हैं, हमारी वज़े से आपको इतनी सारी चोटी लगी है हमें माफ कर दो बेटा, माफ कर दो, मैं जा रही हूँ वंशी मुझे लगता है हमने कोई गलती की है लेकिन किस चीज में? अगर उस दिन हमने मंदिर में शादी कर ली होती, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होती तुम्हें चिंता करने की जुरूत नहीं है, मुझे अपने प्यार पे भरोसा नहीं है सुनिये जी, मुझे बहुत डर लग रहा है, कल नॉमिनेशन्स हैं, पता नहीं क्या होगा जो किस्मत में है वही होगा, तुम जाके सोजो बाबी, चल, चल मेरे साथ, मेरे साथ हो बताती है, मेरे तो चल ये लो, बाबी ये सब क्या है, तुम कुछ मत पूछो तुम्हारे प्यार को यहाँ न्याय कभी नहीं मिलेगा, तुम्हारे पिताजी तुम लोग की शादी नहीं होने देगी बेटा, कहीं जाके शादी कर लो, और खुशी से अपना घर बसाओ अरे बात वो नहीं है, असल में मुझे पता है, तुम नंदीनी का ख्याल हम से जादा रख सकते हो माँ आप तो यह नहीं समझाओ तुम कुछ मत बोल, हम दोनों यहीं चाहती है लेकिन भावी, जब यहां सब कुछ ठीक हो जाएगा मैं खुद तुम्हें यहां बुला लूँगी, तुम लोग जाओ यहां से ओके, ओके, ठीके, ठीके, चलिए, चलिए, पैठिए मेरे पिताजी हमेशा एक बात बोलते हैं जिन्दगी में तुम्हें दो रास्ते में लेके, पहला रास्ता सही होगा और जो दूसरा रास्ता होगा, वो हमेशा गलत होगा गलत रास्ता अपनी तरफ खीचता है, उसमें मुश्किले कम होती है पहले हमें लगता है हम जीत रहे हैं लेकिन आखिर में हम हार जाते हैं सही रास्ता वैसा नहीं होता पहले मुश्किले सामने आती है कदम कदम पर इम्तिहान होता है बहुत दुख जहलने पड़ते हैं लेकिन आखिर में जीत हमारी होती है इसके दादी की एक ही ख्वाइश है वो इसकी शादी दिखना चाहती है और उन्होंने ये भी कहा कि इन दोनों के दिल की इच्छा क्या है अगर हम शादी करना चाहते तो मैं इसे किसी भी मंदिर में ले जाकर मंगल सुत्र पहना देता और दुनिया की नजरों में हम दोनों एक दूसरे के लिए पती पतनी बन जाते लेकिन दुनिया से जादा हमें इन दो परिवार का आश्रवात जरूरी है अब आप ही बताईए क्या हमें भाग कर शादी करनी चाहिए इसमयर में हमेशा चाहती थी नंदिन की शादी धुमदाम से हो लेकिन मैं भी यही कहना चारी है जो ये दोनों कह रही है तुम दोनों चले जाओ आशिए बहले ही तुम लोग हमसे छोटी हो पर एकदम सही हो जो भागता है वो कभी जीतता नहीं, और जो जीतना चाहते हो, कभी भागता नहीं, मुझ पर विश्वा सको, ये शादी सबके आशिर्वासे ही होगी बात वो नहीं है, मैं तुम दोनों पर पूरा भरोसा करता हूँ, लेकिन वो भुपती के बच्चा लड़ाई जगड़ा छोड़ कर सादू बन गया है, ये बात मैं नहीं मान सकता हाँ जीजा, चच की सर्त है अगर भुपती ने लाई जगड़ा छोड़ दिया, तब ही उन नोरों की साधी होगी कूच जाईए, आप भी जग में मर्द की तरह कूच जाईए जीजाजी, यही हमारे लिए अच्छा मोका है इससे अच्छा मोका आपको फिर कभी नहीं मिलेगा मैं नहीं छोड़ूँगा, वो पती को कुछ भी करके हमें रोकना होगा और ये देखना होगा कि वो हमसे आगे न बल पाए है, मोका पाते ही, अपने कुछ लोगों को उनके भीड में शामिल कर दो सुनिए जी, क्या मैं भी वहाँ और तुमें शामिल हो जाओ नहीं आदमियों के साथ जाकर शामिल हो जाओ डिस्कोर, डिस्कोर, करकर नाचो गदे की बच्ची, जान से मार दूँगा, चला अंदर जा नौमीनिशन के लिए लेट हो रहे हैं जी जा सब कुछ प्लान के मताबिक होना चाहिए ए चला मा, आग को पता है मेरा फैसला क्या है मुझे आशिरवाद दीजिए अपना आशिरवाद दीजिए मा आपको नौमीनिशन के लिए हत्यारों को जुरुवत पड़ेगी तुम लोगों ने सुना नहीं, हत्यार यहीं रखदो यहां पे साइन करिए पैस्ट अप लग थैंक्स, थैंक्स, अरे वाह मैंने उससे पहले नौमीनिशन के पेपर पर दिए दिल को शांती मिली यह कोई दोड़ थोड़ी हो रही है कि जो पहले नौमीनिशन भरेगा वो जीतेगा वो भी यहां नौमीनिशन पेपर पर पनने के लिए आई रहा होगा अरे वो नौमीनिशन भरी नी पाएगा वो कैसे? अबे जन्दू भाम अमारे आदमी लोग इसका ढोल बजा देंगे फ्रक्री बैएख साथ ओसरे खोपास भरेट लूवोड़ी खोरे टीकों का बुल मंत बैएख सता ऑघक के सब्सक्राव внेख सुन selbst होड़ी खोफारन लिएख और दिया बन्पत्क जान एंगाए्टald खङर, खगर, तचर, खखाएवावाववार, खखाएवावावा ऑारी ज़ीटो, खवज़ पोगावावा ऑफज़ उसे करो खाएवावाव!! मता, बढून को जफिछाइए, जब दिलके लिखाइए, अधिए, पर लोगा हमारे लोगो को जफिते हमें लटापनेंगा प्ukु क्या इतर्व जोतोंगा भाईyy bandwidth किॉपशना स्थाउड़ी शुओ में किया चारईंड़ांड एयाओ किॉपशना का इंधा एच याव से जिंदा सब्वाटर चारईंड़ांग एम फोगे लाज़ Dasben concerned कि कि अ keep on कि अ कि अ बत कि Vegस cm रुप जाओ रुप जाओ लंदिनी मुझे माव् कि यहां वो पती खुद लड़ाई में खूद गया आपने उसे मजबूर किया अब जेलो चुपकर कि यहांगे पती है अपने कि यहांगे विवाद अपनाया रहए़ाई understand अजय दये उतinci फिवन इतना ऐख अजय city ह supports अ कि धहा है नहा है युभलese कि म३ली कर आखे मुबले Basic खांऄ है अ जुबले भजले मुज़ोच मुझों औरे मुचक दो है but i झाल झाल कर दोगाइं कर दो ऩहाइं कर दो तुकाम है एजुआ एज वाइं कर दो यहाइं अर्फ नहाइं कर भाईं यहाइं बटो हो अ वे वे वुह ए अ हाज सर फड़स कर जो खुब बेंग सब्सक्राइब बेंग के ट्राइब अब एट कुछाई का नमबर है अब इंग कल जाबाँ उनको हाँ हाँ अगे देख क्या रहे हो मारो उंचे वाम्चे सब रुक जाओ वाम्चे भविश्य बरबाद मत करो कि तुम्हारे लाइक काम नहीं भूपटि मुझे मत मार मैं अपना नॉमिनेशन आपस ले लेता हूँ तुम मुझे मत मार प्लीज जो किसी को मारता है उसमें मरने का भी दम होना चाहिए क्या तेरे में हिम्मत है वेंकर ट्रडी एक एमेले बनने के लिए हमारे गाओं में तु इतना खुन खराबा कर सकता है मंत्री बनने के लिए सब लोगों का दिल जीतना पड़ता है खुन नहीं बहाना पड़ता समझा तेरे और मेरे आदमियों ने अपने स्वार्थ में कितने लोगों का खुन बहाया है मैंने सोचा था मेरे लोगों की जिंदगी मेरी बेहन की शादी से ज्यादा कीमती है इसलिए तलबार उठाई नामीनेशन फाइल करने में पांच मिनिट है दायर नामीनेशन के पेपर दो भूब दिभाई भूब दिभाई जो भी हम जिन्दगी में बोते हैं वही काटना पड़ता है चलो हम दोनों मिलकर प्यार के बीच बोएं येलो नफ्रत से बेहने वाले खून की ये आखरी बूद होगी येलो बिना इलेक्शन के तुझे अमेले बनाता हूं इतिहास में पहली बार इलेक्शन में तुम ऐसे अ मैं आप सब के प्यार का आभारी हूं ताना शाही तभी होगी जब अपॉजिशन होगा अगर हम हाथ मिला लें तो ताना शाही मिट जाएगी मेरी बात मानकर आप इस वेंकर ट्रेड़ी को एमेले बनाईए वेंकर ट्रेड़ी लोगों का भला चाहने वाला प्रतिनीदी बनेगा लेकिन लोगों की दौलत नहीं लूटेगा मैं इस आशा के साथ तुम्हें ये पद दे रहा हूं कि तुम इनकी अच्छी सेवा करोगे अगर तुमने आशाई नहीं तोड़ी तो पांस साल क्या तुम पूरी जिन्दगी भर के लिए इस गाउं के एमेले रहोगे और अगर धोका दिया तो भाई भूपती भाई दूसरों का भला करो फिर सभी के सभी लोग तुम्हें भाई बुलाएंगे मैं भी वही चाहता हूं फिर मैं भी तुम्हें भाई बुलाऊंगा याद रखना कर दो वो हमसे मैं हार गया हार गया मैं हार गया जच साब को दिया वादा तूट गया और तुम दोनों का प्यार नहीं दिला पाया निया है तुम अपने पिता के साथ लौट जाओ और उनकी ही पसंद के लड़की से शादी कर रो तुम्हें जिन्दगी में किसी भी मुसीबत का सामना करना पड़े तो भूलना मत कि ये शुपशित्दक हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा बेटी नंदिनी माफ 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 कर देना मेरा प्यार हार के मुझे दुख नहीं है लेकिन मैं खुश हूँ क्योंकि आप नहीं हारेगी मेरी ये खुश नसीबी है कि मैं आपकी बहन हूँ अभी तक मैंने फैसले गवाहों को सुनने के बात दी हैं लेकिन आज पहली बार मैं अपना फैसला गवाह बन करके दूँगा जब आप पहली बार हमारे घर आये थे तो मैंने आपने एक तनाशा देखा था तनाशा मतलब जिसमें हंकार और घमंड हो लेकिन आपने लोगों की जान बचाई आपने मेरी बेटी की जान बचाई इस गाओं के लोगों के दिल सोने के वो आपको बहुत मानते हैं मैंने कहा था कि एलेक्शन बीना हिंसा के जीत के दिखाईए लेकिन भविश में होने वाले एलेक्शन में भी जो हिंसा होगी उसको भी आपने एकदम फुल स्टॉप लगा दिया आपने तानासा ही हटाने के एक अच्छान लिकाला बेहन के बारे में सोचने के बजाये, आपने सब के बारे में सोचा और हम सब को जीत लिया इसी को जीत कहते हैं, और यही springs चाहता था मुझे गर्व है कि मैं आपसे रिश्टा जोड रहा हूँ चितना गर्व आपको हो रहा है उतना ही मुझे भी हो रहा है इन दूनों की शादी करने में अपने भुजूर्गों की बात मानकर शादी करने की इच्छा नहीं इनके इस प्रेम को जीत दिलाई है ये हमारी जीत तो है ही नहीं हमने प्यार पे भरोसा किया और आपने हम पे भरोसा किया असल में हमने प्यार तो आप से ही सिखा है हमने एक कदम बढ़ाया तो आपने हमारी तरफ दस कदम बढ़ाये और हमारी लव स्टोरी को लवली स्टोरी बना दिया शाबाश तुमने ये साबित कर दिया कि अगर हम सच्चे दिल से कुछ चाहें तो हमें जरूर मिलता है अब एक शुमूरत वाला दिन तै करें